दोस्तो विग बॉस सीजन सोला के घर के अंदर वीकेंड के बार के दोरान आमने सामने आए टीना की मां और सुंबुल के पापा लेकिन टीना की मांने लगाया सुंबुल पर गलत आरोप तो सल्मान बने इस बार सुंबुल की आवाज जी हाँ फाइनली पसीजने लगा है अब सल्मान का भी दिल सुम्बल के लिए होने लगा है सल्मान को भी महसूस सुम्बल का दर्द क्या कुछ हुआ चलिए आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में टेली टॉकीज की लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं बिग बॉस सीजन सोला के घर के अंदर वीकेंड का वार इस बार हुआ काफी धमाकेदार टीना की मम्मी आई वीकेंड के बार पर टीना गत्ता की मम्मी काफी समय से वीकेंड के बार पर आने की कोशिश कर रही थी और लगातार कह रही थी कि मेकर्ज मुझे नहीं बुलाते हैं सुंबुल के पापा को बुलाते हैं लेकिन इस बार मेकर्ज ने उनको भी बुला दिया पर आकर टीना की माने तो सुंबुल पर ही आरोप लगा दिया टीना की माने अपनी बेटी को जड़ा सा भी गलत नहीं कहा। उनके according उनकी बेटी जो कुछ भी कह रही है वो पूरी तरह से सही है उन्होंने ये भी कहा कि मेरी बेटी ने इस इंडस्ट्री में इस मकाम पर पहुँचने के लिए बहुत मेहनत की है और उसने कभी भी किसी का गलत नहीं करा सुंबुल के दिल में कहीं ना कहीं शालीन के लिए जो फीलिंग्स हैं जो सब को दिख रही हैं अगर मेरी बेटी को भी दिख गई उस घर के अंदर रहते वे तो इसमें क्या गलत है मेरी बेटी ने सची तो बोला और अगर सच बोलना इतना गलत है तो फिर तो ये शो भी गल को मक्मल के कपड़े में लपेट कर बोल रही है जो मेरी बेटी ने खुले आम बोल दी और वही बात चुब गई सुंबुल को वही बात चुब गई सब को पर मेरी बेटी यहां पर गलत नहीं है जब इतना कुछ बोल रही थी टीना की मम्मी तो सलमान से ये बरदाश नहीं टीना की मम्मी को साफ साफ कह दिया कि देखिए अगर इस शो के अंदर किसी के पापा आकर उसको समझा रही है तो वो हमारी मर्जी से आई हैं उनको हमने बुलाया है तो आप तो शो में खड़े होकर शो बनाने वालों को ही गलत कह रही है इसके साथ साथ सलमान ने ये भी कहा कि आप कैसे सुमबूल को गलत कह सकती है और सिर्थ ये कह सकती है कि टीना सही है ताली कभी भी एक हाथ से नहीं वस्ती और अगर टीना को ये लग रहा था कि सुमबूल के दिल में शालीन के लिए कुछ है तो क्या आपको नहीं लगता कि टीना को सुमबूल से ये पूछना चाहिए था ना कि उसके पीट पीछे उसकी बुराइया करती वो तो उसको दोस्त कहती है ना तो दोस्त के साथ क्या ऐसा होता है कि कभी वो साजित से कह रही है कि इसका भार वाइफरेंड नहीं है ये जूट बोलती है कभी वो शिव से कह रही है अगर उसको लग रहा था कि स सुम्बल गलत है तो सुम्बल को समझाती सुम्बल से सीधा पूछती पहली बार सलमान खान ने सुम्बल के साइड ली क्योंकि अब सलमान को भी लगने लगा है कि सुम्बल के साथ बहुत गलत हो रहा है ऐसा हो रहा है जो नहीं होना चाहिए था फाइनली सल्मान ने सुम्बल तौकीर खान के लिए स्टेंड लिया आप क्या कहेंगे हमें कमेंट्स में लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें